दोस्तों, अगर आप एक common service center संचालक हैं या फिर आप एक जन सेवा केंद्र संचालक हैं तो आज की इस वीडियो में आप सभी को बहुत ही ज़्यादा मदद मिलने वाली है। तो दोस्तों, मदद की बात करते हैं तो मदद का मतलब है कि आप सभी के लिए हम एक नई सर्विस शुरू हुई है CSC में, जिसके बारे में हम कंप्लीट आपको जानकारी देंगे। ऐसी सर्विस है जिसमें आप सभी एक वेबसाइट के अंदर कई सारे कार्य कर सकते हैं, जिसमें अगर आप काम करते हैं तो आपको अच्छा खासा इंसेंटिव भी प्राप्त होने वाला है। तो दोस्तों बने रहिएगा इस वीडियो में, आप सभी के लिए ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल और इम्पोर्टेंट होने वाली है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल में नए हों तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो देखने के बाद अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा और अपने दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों हम बात कर रहे हैं CSC में एक सर्विस आई है जिसका नाम है csc safar. CSC safar जिसमें आप सभी एक साथ कई सर्विसेज का यूज कर सकते हैं। जैसे आप रेल टिकट बुक कर सकते हैं, फ्लाइट बुक कर सकते हैं, बस टिकट बुक कर सकते हैं और भी कार इस वेबसाइट यानी इस पोर्टल के अंतर्गत आप कर सकते हैं। तो आप सभी के पास अगर CSC ID है, CSC पोर्टल है, तो आप सभी उसका यूज किस प्रकार करेंगे हम आप सभी को इस वीडियो के अंतर्गत बताएंगे। तो दोस्तों जैसा कि अगर आप अपना डिजिटल सेवा पोर्टल ओपन करेंगे तो भी यहाँ से आपको सर्विस मिल जाएगी। अगर आप डिजिटल सेवा पोर्टल ओपन करते हैं तो यहाँ पे जो डैशबोर्ड दिखाई देगा यहीं पे आपको एक सर्विस दिखाई देगी for travel services log in to CSC Safar. देखिए यहाँ पे भी दिया है तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं ऐसे करके। अगर आपको वहाँ पे नहीं जाना है तो डायरेक्ट आप यहाँ पे CSC safar लिख देंगे, CSC safar इस तरह करके, तो भी आपकी वही वेबसाइट ओपन हो जाएगी इस तरह करके, ठीक है। अब आगे क्या करना है दोस्तों, देखिए यही डैशबोर्ड यहाँ भी ओपन हुआ है, यही डैशबोर्ड यहाँ। तो अब यहाँ पे देखो दोस्तों ये पोर्टल है CSC safar का, जिसमें आप बहुत से सर्विसों का यूज कर सकते हैं। जैसे अगर बात करते हैं सर्विसों की तो यहाँ पे देखिए our services में देखते हैं आप ट्रेन की भी बुकिंग कर सकते हैं, फ्लाइट की भी बुकिंग कर सकते हैं, बस की भी, होटल की भी, टैक्सी भी बुक कर सकते हैं यहाँ से, फॉरेक्स सर्विस भी है, टूर एंड ट्रेवल पैकेज भी है। तो आप सभी को हम कंप्लीट सारे ऑप्शंस आपको हम बताएंगे कि कैसे कैसे आप इनका यूज कर पाएंगे। तो जैसा कि दोस्तों आप जो भी सर्विस यूज करना है तो आपको लॉगिन करना होगा, तभी आप सर्विस का यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे अगर आपको ट्रेन की टिकट बुक करनी है तो देखिए यहाँ पे जैसे ही आप पॉइंटर अपना ले जाएंगे यहाँ पे ट्रेन पर, तो आपके सामने इस तरह करके दो ऑप्शन आएंगे। तो आपको दो ऑप्शन में यूज कैसे क्या करना है, अगर आपको ट्रेन की बुकिंग के लिए रजिस्ट्रेशन करना हो यानी आपके पास आईडी नहीं हो तो इस रजिस्ट्रेशन पर आपको क्लिक करना होगा, ठीक है। लेकिन आपके पास अगर आप एक CSC VLE हैं तो आपको आईडी ज़रूर मिली होगी। उसके बाद आपको क्या करना है, इस बुकिंग सेक्शन पर आप क्लिक करेंगे तो जो CSC safar की वेबसाइट है उसी में आपका जो ट्रेन बुकिंग का सेक्शन है वो ओपन होगा। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, लॉगिन करना होगा। तो हर सर्विस के लिए अलग-अलग आपको लॉगिन का भी ऑप्शन है, लॉगिन करना होगा। तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है प्लीज़ लॉगिन टू कंटिन्यू, तो आपको ओके कर देना होगा और यहाँ पे आपको लॉगिन का जो बटन दिखाई दे रहा है इस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही दोस्तों क्लिक करेंगे तो आपको लॉगिन करने के लिए आगे जब ऑप्शन जो आने वाले हैं उसमें आपको C S C I D और पासवर्ड देनी होगी, फिर आगे आपका पोर्टल रिडायरेक्ट हो जाएगा। तो देखिए जैसे हमने लॉगिन कर लिया है तो यहाँ पे लॉग आउट करने के लिए आ रहा है, तो इसका मतलब वेबसाइट लॉगिन हो गई। और यहाँ पे देखिए हमारा ये इंटरफेस भी दिखाई दे रहा है, हमारा नाम और सी एस सी I D भी दिखाई दे रही, एजेंट I D भी दिखाई दे रही है। प्रोफाइल देखना हो तो प्रोफाइल पे क्लिक करके देख सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया अब ला-, लॉगिन करने का प्रोसेस। अब यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे आपने सर्विस में ट्रेन में जाना है, ट्रेन में आपको बुकिंग पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको क्या करना है, इसको कट कर देना है। यहाँ पे आपको जहाँ की भी टिकट चाहिए होगी टिकट आप यहाँ से ले सकते हैं, ठीक है। तो अब टिकट लेने के लिए क्या करेंगे, आपको टिकट बुक करना है कहीं की, तो आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पे आप जिस जंक्शन से यानी जहाँ आपका, जहाँ से आपको बोर्डिंग लेनी हो, जहाँ से बैठना हो, वो एरिया सेलेक्ट करेंगे और टू में जहाँ आपको जाना हो वो सेलेक्ट करने के बाद आपका कैलेंडर दिखाई देगा और क्लासेस जो होंगी कैटेगरी ये ऑल क्लास रहेगी। उसके बाद आपको ट्रेन फाइंड कर देना है। तो आपका जो ट्रेन की डिटेल्स है जो इस रूट पे जाने वाली ट्रेन से वो शो कर जाएंगी, ठीक है। तो इस तरह करके आपको ट्रेन की बुकिंग कर लेनी है, ऐसे करके आपको दिखाई दे जाएगा। तो ये ट्रेन की बुकिंग करने का प्रावधान है, मैंने बताया हुआ। अब आगे की जो सर्विस है वो है फ़्लाइट की। अब फ़्लाइट बुक करने के लिए आप इसी पोर्टल से नहीं कर सकते हैं, कर सकते हैं मतलब इसी csc safar के अंदर करेंगे, लेकिन आपको आईडी पासवर्ड के लिए रिडायरेक्ट करना होगा। तो फ़्लाइट के लिए अगर आपको फ़्लाइट बुक करनी है तो यहाँ पे देखिए फ़्लाइट के लिए csc में दो सर्विसें अवेलेबल हैं, जो है ट्रेवल बटिक ऑनलाइन है, एक यूनी मनी है। तो आप दो में से किसी पर भी जाकर आप फ़्लाइट बुक कर सकते हैं। आप जिस पर क्लिक करेंगे तो इस तरह करके खुल जाएगा और यहाँ पे लॉगिन करने के लिए कहेगा, तो आपको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के लिए आपको जो मैंने बताया है C S C I D password वही सेम फिल करना होगा, कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा। तो इस तरह करके आपका जो डैशबोर्ड होगा वो फ्लाइट बुक करने का इस तरह करके इंटरफेस दिखाई दे जाएगा। तो ये हो जाएगा आपको फ़्लाइट बुक करने का। अब यहाँ से आप जो भी ओरिजिन डालना है, डेस्टिनेशन आपका जो भी रहे वो डालकर सर्च कर लेना है और आपको अगर टिकट सही हो, अगर आपको जाना हो तो ले सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह करके आप फ़्लाइट की टिकट बुक कर सकते हैं। अब आगे बात करते हैं, इसमें अगली जो सर्विस है वो है बस टिकट की। अब बस टिकट बुक करने के लिए भी आप इस csc safar के अंतर्गत अंदर बस टिकट भी बुक कर सकते हैं। कहीं भी जाने के लिए बस की भी अगर टिकट लेनी हो तो आप ले सकते हैं। तो यहाँ पे बस टिकट पे जैसे आप क्लिक करेंगे दो ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। पहला दिखाई देगा आपका रेड बस का, दूसरा दिखाई देगा बुक ऑन स्पॉट। तो, तो रेड बस आपकी बस जो चलती है रेड बस की वो ले सकते हैं। तो रेड बस पर जैसे ही आप दोस्तों क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। देखिए तो अब ये रेड बस की जो वेबसाइट है वो ओपन होगी। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले login as CSC agent पर क्लिक करना होगा, जिससे वो आपकी CSC आईडी और पासवर्ड लेगा। उसके बाद आपका ये जो डैशबोर्ड है वो ओपन करेगा। अब यहाँ पे आपको जहाँ जाना हो वो सिलेक्ट कर देंगे। उसके बाद कहाँ तक, कहाँ से जाना है, कहाँ जाना है, ये सिलेक्ट करने के बाद डेट ऑफ जर्नी और सर्च पर क्लिक कर देंगे तो आपकी जो उस रूट से रिलेटेड जितनी भी बसें होंगी आपको दिखाई दे जाएंगी। ठीक है, तो सपोज that अगर आपको देखना हो तो यहाँ बांदा, जैसे हम बांदा से, बांदा से कानपुर के लिए जैसे बस देखना चाहें, बांदा से कानपुर, ऐसे करके डेट ऑफ जर्नी भी आप कैलेंडर में डाल सकते हैं और सर्च कर। तो जैसे ही आप इतना करेंगे तो देखिए आपके सामने जितनी बसें होंगी, जो भी बसें होंगी और जिस प्रकार की होंगी, जिनका फेयर जितना होगा, सारा चीज़ आपको दिखाई देने वाला है। देखिए यहाँ पे सारी चीज़ें आपको दिखाई दे जाएंगी। उसके बाद आपको बुक सीट पर क्लिक कर देना है तो आपकी सीट इस तरह करके दिखाई दे जाएगी। जहाँ पे आपको जाना हो, जो सीट आपको सही लगे उस पर आपको क्लिक करना होगा इस तरह करके, और आपको यहाँ प्रोसीड टू पे पर क्लिक कर देना होगा। तो ये हो जाएगा आपका बस टिकट बुक करने का प्रोसेस। अब अगला जो है ऑप्शन हम आपको बताते हैं, अगला होटल। अब आपको होटल बुक करना है तो होटल बुक करने के लिए यहीं से आप होटल भी बुक कर सकते हैं किसी का भी। तो होटल बुक करने के लिए आपको देखिए एक सर्विस प्रोवाइड हो रही है टीबीओ की, तो इस टीबीओ पर आप क्लिक कर देंगे। तो टीबीओ पर जैसे दोस्तों क्लिक करेंगे तो आपके सामने देखिए इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा और आपका जो पोर्टल है वो खुल जाएगा। देखिए तो टीबीओ में इसी तरह करके आपको सर्च कर लेना है और जो भी आपको सही लगे आप ले सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह करके आप होटल बुक कर सकते हैं। अब होटल के बाद आपको टैक्सी बुक करना है तो टैक्सी बुक पर, टैक्सी सर्विस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो टैक्सी की सर्विसें हैं वो अभी इस समय कमिंग सून पर हैं। बहुत ही जल्द टैक्सी की भी सर्विस आने वाली है, तो टैक्सी की सर्विस CSC में बहुत जल्द आ जाएंगी। उसके बाद आपका जो फोरेक्स सर्विस है, फोरेक्स सर्विस से संबंधित जो जानकारी है वो हम आप सभी को बहुत ही जल्द एक नए वीडियो में प्रोवाइड करेंगे, क्योंकि एक ही वीडियो में बहुत सारी चीज़ें आप सभी के लिए मिक्स हो जाएंगी, जिससे आप सभी को समझने में थोड़ा दिक्कत हो सकती है। बहुत से नए भाई हैं जिनको समझ में थोड़ा सा नहीं आ पाता है, तो इसलिए हम फोरेक्स की जो सर्विस है, क्योंकि फोरेक्स सर्विस आप अगर यूज करेंगे तो आपको बहुत ही ज़बरदस्त बेनिफिट मिलने वाला है फोरेक्स सर्विस में। तो आप सभी को हम फोरेक्स सर्विस की जो वीडियो है, जानकारी है, वो बहुत जल्द प्रोवाइड करेंगे। ठीक है, तो अब आगे हम देखते हैं यहाँ पे जब आ, ये हमारा जो रेलवे बुकिंग का है प्रोसेस, तो अब यहाँ पे रेलवे बुकिंग का इस तरह करके डैशबोर्ड खुल जाएगा। जब हम ओपन करते हैं यहाँ पे देखिए हिस्ट्री, हमने ट्रेन वाला लॉगिन किया तो हिस्ट्री में देखिए यहाँ पे ट्रेन की हिस्ट्री आ जाएगी। इस पर क्लिक करेंगे ट्रेन पर, तो ट्रेन पर जैसे क्लिक करेंगे देखिए यहाँ पे हमारी अपकमिंग जर्नी, जितनी हमने टिकट बुक की है, टिकट की हिस्ट्री है, पुरानी टिकट बुक करने की हिस्ट्री है, cancel ticket, waiting list, refund, जो भी आपका रिफंड होगा या पेंडिंग टिकट होगा, ये सारी चीज़ें आपको इस तरह करके मिल जाएंगी। तो ये था आप सभी के लिए, हमने सोचा कि जान, ज़रूरी जानकारी आप सभी को प्रोवाइड कर दें, जिससे आप सभी CSC से अगर जुड़े हैं, CSC में हैं, अगर आपके पास CSC आईडी है तो आप सभी इसके माध्यम से टिकट बुक कर सकते हैं और भी चीज़ें यूज कर सकते हैं, जिसको आपको बढ़िया बेनिफिट मिले और अच्छा खासा इंसेंटिव भी CSC की तरफ से आप सभी को मिल रहा है। तो कैसी लगी ये जानकारी? अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरह के हर अपडेट हम आप सभी के लिए लाते रहते हैं, जिससे आप सभी को फ़ायदा मिलता रहे। तो मिलते हैं हम इसी तरह के अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।